Hello दोस्तों, आज हम बात करेंगे H I V viral load test का मतलब क्या होता है, उसकी उपयोगिता और U is equal to U का मतलब क्या होता है और उसके फ़ायदे क्या रहेंगे। इसको आप देख लीजिए। आप क्या जानेंगे इस वीडियो में, H I V viral load का मतलब, उसको क्यों करवाया जाता है और अनडिटेक्टेबल मतलब होता है अनट्रांसमिटेबल, लेकिन उसका क्या उपयोग होता है, कैसे हम उसको लागू कर सकते हैं, उसके बारे में आज हम देखेंगे। सबसे पहले देखते हैं मतलब। H I V viral load test का मतलब होता है कि एच I we ग्रस्त व्यक्ति के अंदर एक मिलीमीटर खून के अंदर एच I we के कितने वायरस है, उसको H I V viral load के टेस्ट के नाम से जाना जाता है। यहाँ पे जो ब्लू लाइन है वो viral load दिखाती है। मान लो शुरुआत के दो से आठ हफ्ते के अंदर viral load, दो से आठ हफ्तों के अंदर ही viral load की संख्या एक एम एल में वायरस की संख्या करीब करीब दस लाख तक भी हो सकती है। उसके बाद तीन या तो छः महीने के भीतर वो नीचे आ जाता है, लेकिन वो ज़ीरो तक नहीं आता, वो ज़ीरो से थोड़ा ऊपर रहता है। उसको सेट पॉइंट तरीके से जानते हैं और यदि इलाज नहीं कराते तो ये वायरस की संख्या वापस धीरे धीरे बढ़ती रहती है। तो अब देखते हैं कि हम इलाज कराते हैं तो एच I we का viral load पर क्या असर होता है। हमने पिछली स्लाइड में देखा था कि यदि हम इलाज नहीं कराते तो ये जो ब्लू लाइन है वो वायरस की लाइन है और समय के साथ वो बढ़ती रहती है। लेकिन जब हम इलाज कराते हैं तो यहाँ पे जो लाइन है वो एक लेवल से कम होती होते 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 हमेशा कम रहती है, ज़ीरो तो नहीं हो सकती लेकिन ज़ीरो के काफ़ी नज़दीक हो जाती है। और इस वायरस को कम करने से हमें फ़ायदा ये होता है कि हमारे जो सैनिक मतलब सी डी फोर काउंट है उस पर हमला कम हो जाता है और अपना सैनिक, अपना रोग प्रतिकारक शक्ति, अपना सी डी फोर काउंट वापस धीरे धीरे बढ़ बढ़ने लगता है और नब्बे फीसदी केसों में वापस नॉर्मल हो जाता है। अब एच I we का viral load दस हज़ार से कम है तो उसको कम की कैटेगरी में माना जाता है। यदि वो दस हज़ार से लेके एक लाख तक है तो मध्यम है, और वो मान लो कि एक एम एल में एक लाख से ज़्यादा वायरस है तो उसको हायर कैटेगरी में माना जाएगा। viral load जितना कम होगा उतना ही अपना सी डी फोर बढ़ेगा और viral load जितना ही ज़्यादा होगा उतना ही अपना सी डी फोर मतलब अपने शरीर की रोग प्रतिकारक शक्ति कम होगी। इसीलिए अपने को रोग प्रतिकारक शक्ति सी डी फोर काउंट को नॉर्मल करने के लिए हमारा उद्देश्य ये होना चाहिए कि हमारा शरीर में वायरस की मात्रा कम से कम हो।
Viral load का रिपोर्ट का खर्चा दो हज़ार से लेके पाँच हज़ार रुपये तक का आता है। अलग अलग लेबोरेटरीज का उसका चार्ज अलग अलग होता है। जब इंसान को एचआईवी पहली बार पता चलता है तब वहाँ पे यदि आप उसका वायरल लोड का रिपोर्ट्स कराते हो तो उसकी संख्या दस हज़ार से लेके दस लाख के दस लाख के बीच में आम तौर पर देखने मिल देखने को मिलती है। काफ़ी कम केस में उसकी वायरस की संख्या दस लाख से ज़्यादा है और कभी कभार वो एक करोड़ तक भी हो सकता है। अब वो किस काम का है, उसकी उपयोगिता क्या है? तो जब हम किसी भी इंसान का एचआईवी का दवाई चालू कराते हैं तो अब दवाई चालू कराने से दवाई से कुछ फ़ायदा हो रहा है कि नहीं हो रहा, वो हमको कैसे पता चलेगा? तो वो हमको वायरल लोड के रिपोर्ट से पता चलेगा। वो हम पहली बार छः महीने के बाद रिपोर्ट कराते हैं और आम तौर पर तीन से लेके छः महीने के भीतर एचआईवी का वायरल लोड कंट्रोल में आ जाता है और उसके बाद हर साल हम इसको इस रिपोर्ट को कराते रहते हैं। मान लो कि दवाई चालू है फिर भी इंसान को वापस कुछ सालों बाद वापस बीमारी आने लगती है, तो मतलब दवाई काम करती है कि नहीं करती वो जानना यदि हमको वो यदि हमको वो जानना है तो हमको वायरल लोड का वायरल लोड का रिपोर्ट कराना है और उससे हमें पता चलेगा कि दवाई काम कर रही है कि नहीं कर रही। और तीसरा उसका उपयोगिता ये है कि एक इंसान में से दूसरे इंसान में एचआईवी फैलने का खतरा कितना है उसका आधार वायरल लोड पर है। मतलब एक एम एल में जितने ज़्यादा वायरस रहेंगे उतना फैलने का खतरा ज़्यादा रहेगा और एक एम एल में जितने वायरस कम रहेंगे उतना ही फैलने का खतरा कम रहेगा और वो कुछ किस्सों में ज़ीरो भी हो सकता है, वो हम आगे देखेंगे। यदि मान लो कोई इंसान वायरल लोड का रिपोर्ट कराता है और वो एक हज़ार से कम आता है तो उसका मतलब ये होता है कि दवाएं काम कर रही है और बीमारी काबू में है। एक यहाँ पे वायरल लोड का रिपोर्ट मैंने यहाँ पे रखा हुआ है आपको समझने के लिए। तो इसमें वायरल लोड का जो टेस्ट का नाम लिखा हुआ है वो H I V one R N A quantitative test है। जब क्वांटिटेटिव टेस्ट होता है तो उसमें आपको पता चलता है कि वायरस की संख्या कितनी है यदि वो मौजूद हो तो। और जो क्वालिटेटिव टेस्ट होता है उसके अंदर पता चलता है कि उस इंसान को एचआईवी है कि नहीं। तो वो हमको अभी यहाँ पे ज़रूरत नहीं है, यहाँ पे हमको क्वांटिटेटिव टेस्ट की ज़रूरत है। तो यहाँ पे इस इस पेशेंट्स का रिपोर्ट जो कराया उस रिपोर्ट में रिजल्ट आया है H I V one R N A not detected. उसका मतलब क्या होता है चलो जानते हैं।
रिपोर्टिंग के नाम अलग अलग हो सकते हैं। जब अनडिटेक्टेबल कुछ लोग लिखते हैं, कुछ रिपोर्टिंग में not detected लिखा होता है, किसी में टारगेट not detected आता है, किसी में below the limit of detection आता है, किसी में ज़ीरो आता है। तो ये चीज़ें एक ही कहना चाहते हैं, लिखने का सिर्फ सबका तरीका अलग अलग है। अब देखते हैं कि अनडिटेक्टेबल का मतलब क्या होता है। जब किसी इंसान में मान लो कि एचआईवी के वायरस पंद्रह हो गए, तो लेबोरेटरी का मशीन जब उसमें आप टेस्ट करते हैं तो लेबोरेटरी का मशीन भी उसको पकड़ नहीं पाता। तो एक लिमिट से भी कम हो जाए जब वायरस, तब वायरस मौजूद होने के बावजूद भी वायरस लेबोरेटरी का मशीन उसको पकड़ नहीं पा रहा, तो लेबोरेटरी का मशीन उसको दिखाएगा अनडिटेक्टेबल, दिख कुछ दिखा नहीं है। तो जो ये कुछ दिखा नहीं है, अनडिटेक्टेबल रिपोर्ट्स आता है, तो उससे हमें क्या फ़ायदा होता है। हमारा लक्ष्य यही होना चाहिए कि हमारा रिपोर्ट अनडिटेक्टेबल आए, not detected आए, ठीक है। तो इसके फ़ायदे हम जान लेते हैं। यदि हमें not detectable आता है मतलब वायरस की संख्या काफ़ी कम हो जाती है। वायरस हर एक लेबोरेटरी का मशीन का डिटेक्ट करने का, देखने का कैपेसिटी अलग होता है। मान लेते हैं कि किसी एक मशीन का लेबोरेटरी मशीन है, उसकी कैपेसिटी दो सौ से कम होती है तो जहाँ देख नहीं पाता, तो रिपोर्ट में दिखाएगा not detected. कुछ मशीन होते हैं उसकी सौ होती है, किसी की पचास होती है, किसी की बीस हो सकती है। अब मान लो कि वायरस की संख्या पंद्रह है तो लेबोरेटरी का मशीन की कैपेसिटी इनमें से कोई भी एक है, तो रिपोर्ट में आएगा not detected. अब उससे क्या क्या फ़ायदे होते हैं वो हम देख लेते हैं। इसके कारण हमारी रोग प्रतिकारक शक्ति जो सी डी फोर कोष है उसकी सामान्य संख्या चार सौ से पाँच चार सौ से लेकर पंद्रह सौ के बीच में रहेगी। तो हमको कोई और बीमारी एच I we के कारण कोई और बीमारी आने का खतरा नहीं रहेगा। यदि हम वायरस को दिखे नहीं उस पोजीशन पे लख रखते हैं तो दवाई का काम करना बंद हो जाने का खतरा नहीं रहता है। दवाई हम लंबे समय तक या तो हमेशा के लिए ठीक से काम करती रहती है। अपने पार्टनर को एचआईवी से बचा सकते हो आप। यदि मान लो कोई एक पार्टनर को एचआईवी है और दूसरे को नहीं है, तो फिर दूसरे वाले सामने वाले पार्टनर्स को एचआईवी मुक्त रखना है तो आपका दवाई से एचआईवी से इलाज करा के viral load अनडिटेक्टेबल या तो दिखे नहीं उस लेवल पे लेके जाना है। एचआईवी मुक्त बच्चा पा सकते हो और समाज में एचआईवी की फैलाव जो फैलाव हो रहा है उसको भी फैलता रोक सकते हो।
अब मान लो किसी का रिपोर्ट आया viral load एक हज़ार से ज़्यादा आया, तो दवाएं काम करना बंद करने की करने की संभावना है और बीमारी बेकाबू हो होने की संभावना है। लेकिन ऐसा तभी हम कह सकते हैं यदि इंसान ने पिछले से छः महीने में अपनी दवाई ठीक से हर रोज़ खाया हो तो। यदि इंसान ने ठीक से अपनी दवाई हर रोज़ पिछले छः महीने में खाया है और viral load एक हज़ार से ज़्यादा आता है तो उसको पहले ही दिन दवाई उसको बदल नहीं देते, उसको वापस उसको बोला जाता है कि दर्दी को कि ठीक से आपको एक बार वापस तीन महीने ठीक से दवाई खाइए, तीन महीने बाद वापस हम वायरल लोड का रिपोर्ट्स कराएंगे और तीन महीने बाद यदि वायरल लोड का रिपोर्ट एक हज़ार से ज़्यादा दोबारा आता है तो उसकी दवाई ऐसा काम नहीं करती, ऐसा घोषित कर सकते हो और दवाई को बदलना चाहिए कि जिससे वापस वायरल लोड कंट्रोल में आ जाए। अब वायरल लोड एक हज़ार से ज़्यादा आने का कारण क्या क्या हो सकता है? यदि इनमें से कोई कारण है तो इस कारण को ठीक करना चाहिए। दवाई ने काम करना छोड़ दिया हो ऐसा हो सकता है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि कहीं काफ़ी बार दर्दी ठीक से हर रोज़ दवाई खाते नहीं है। कभी कभी दर्दी दवाई हर रोज़ नहीं खाते, कभी कभी छोड़ देते हैं, या तो डॉक्टर्स ने दो गोली लेने के लिए बोला है तो एक लेते हैं, एक लेने बोला है तो आधी लेते हैं। दवाई दूसरी दवाई के साथ लेने से भी का ठीक से काम नहीं करती। मान लो कि कोई डायबिटीज़ की दवाई है, कोई ब्लड प्रेशर की दवाई है, एसिडिटी की दवाई है, नाइनटीन निन्यानवे फीसदी कोई तकलीफ़ नहीं होती, लेकिन एक फीसदी में दोनों दवाई को साथ में लेने से तकलीफ़ हो सकती है। तो उसके लिए भी कारण कोई कुछ कारण नहीं है, वो देखने देखना ज़रूरी है। तो आप जो भी कोई दवाई खा रहे हो दूसरी बीमारी के लिए, हमेशा उस बीमारी का दवाई है वो अपने एच I we के एड्स स्पेशलिस्ट डॉक्टर से उसको दिखाइए। और बहुत ही कम किस्सों में वायरस ने अपना रूप बदल दिया है तो दवाई ने काम करना छोड़ दिया है। यहाँ पे एक चीज़ मैं आपको समझाना चाहूँगा, viral load blip मतलब यहाँ पे देख सकते हैं कि पहले जो ब्लू हरी ब्लू लाइन है, हरी लाइन है, वो एच I we का वायरस की मात्रा दिखा रहा है। पहले शुरुआत में वायरस की संख्या काफ़ी ज़्यादा थी, तो कुछ दवाई देने से वो वायरस की संख्या एक लेवल से कम हो गया, तो वो लेबोरेटरी के मशीन में दिखना बंद हो गया। वो काफ़ी लंबे समय तक ऐसा चला, लेकिन एक बार वापस वायरस की संख्या ऊपर बढ़ गई, दिखने लगा मशीन में, उसकी संख्या कुछ भी हो सकती है, मान लो हो दो सौ, पाँच सौ, हज़ार, दो हज़ार, तीन हज़ार, और वो वापस एक बार वापस से नीचे आ गई।
तो कभी कभार मीन्स के हमें मोस्ट ऑफ टाइम जो वायरस का रिपोर्ट है, वायरल लोड का रिपोर्ट है, वो तो अच्छा ही आ रहा है, अनडिटेक्टेबल ही आ रहा है, लेकिन बीच बीच में कभी कभार थोड़ा बहुत बढ़ जा रहा है। तो जो बढ़ जा रहा है उसको viral load blip बोलते हैं। तो ये कभी कभी एक कुछ समय के लिए बढ़ जाता है, उसका मतलब क्या हुआ? कभी कभार ब्लिप आना सामान्य बात है, दवाएं काम करती रहती है, लेकिन बार बार ब्लिप आना चिंता का विषय हो सकता है। कुछ और सामान्य कुछ और सामान्य बीमारी के समय में रोग प्रतिकारक शक्ति काम कम होने पे कुछ दिनों के लिए ब्लिप दिख सकता है। मान लो आपको कोई मलेरिया हो गया, सर्दी जुकाम हो गया, तो थोड़े दिनों के लिए वायरस में संख्या बढ़ सकती है, तो viral load blip आ सकता है। वो वैसे ही मलेरिया, सर्दी खांसी ठीक होने पे वापस वायरस कम से नॉर्मल अनडिटेक्टेबल हो जाएंगे, दिखना बंद हो जाएंगे, तो वापस स्थिति सामान्य हो जाएगी। या कोई इंसान दवाई को हर रोज नहीं खाता है तो भी ये ब्लिप दिख सकता है। अब बहुत ही अच्छी और समझने वाली बात है कि अभी काफ़ी प्रचलित चीज़ हो रही है, U is equal to U, मतलब यू के बराबर यू, तो उसका मतलब क्या हुआ? अनडिटेक्टेबल मतलब वायरस लेबोरेटरी के मशीन में दिखे नहीं, वो तो वहाँ जाने से क्या होगा? उसका मतलब ये हो जाएगा कि अनट्रांसमिटेबल मतलब एचआईवी फैलना बंद हो जाएगा। यदि आपका वायरल लोड लेबोरेटरी के मशीन में दिखे नहीं, उतना कम हो जाता है, तो आपसे किसी और इंसान को एचआईवी होने का खतरा भी नहीं रहता है। बिना कॉन्डोम भी यदि आप रिलेशनशिप रखते हो तो भी किसी को एचआईवी नहीं होगा। अनडिटेक्टेबल मतलब दिखा नहीं वायरस, कैसे पाए हम? तो आपको जल्द से जल्द अपनी दवाई चालू करना है। याद रखिए, सबसे बेहतरीन दवाई allopathy, A R T medicine, antiretroviral therapy इस एचआईवी के इलाज के लिए है। कभी भी अपनी दवाई खाना न भूलें। अपने दवाई डोज में अपने आप कोई बदलाव ना करें। डॉक्टर ने जैसे बोला है, सुबह दोपहर शाम जैसे बोला है, एक दो तीन आदि जैसे बोला है वैसे ही ले, उसमें कुछ भी बदलाव मत करिए। बीच में कभी भी अपनी दवाई को अपने आप बंद नहीं करें। आपको अच्छा लग रहा हो, कोई तकलीफ नहीं हो, फिर भी आप अपनी दवाई लगातार चालू रखिए, उसको कभी भी बंद मत करिए। दवाई ख़त्म होने से पाँच दस दिन पहले ही अपने डॉक्टर से दवाई ले ले, तो आखिरी में कभी आपका किसी इमरजेंसी कारण से आपकी दवाई छूटे नहीं।
अब अनडिटेक्टेबल मतलब दिखा नहीं, ऐसा रिपोर्ट आता है तो ये उसका ये मतलब कभी भी नहीं होता कि आपको एचआईवी ठीक हो गया है या तो आपको एचआईवी मिट गया है। इसका सिर्फ अनडिटेक्टेबल का दिखा नहीं, not detected का मतलब सिर्फ और सिर्फ उतना होता है कि आपकी बीमारी पूरी तरह से काबू में है, लेकिन आपके अंदर वायरस की संख्या ज़ीरो नहीं हुई है, वो संख्या अभी भी कुछ ना कुछ तो है ही। यहाँ पे आप फोटो में राइट हैंड साइड पे देखते हो कि पहली जी बॉटल से वहाँ पे डिटेक्टिव काफ़ी सारे वायरस थे, जब उसके बाद उसका दवाई देते हैं तो वायरस की संख्या डिटेक्टेबल लिमिट्स मशीन की कैपेसिटी से भी कम हो जाता है। तो जो वायरस है वहाँ पे भी देखने के लिए यहाँ पे एग्जांपल के तौर पे आप दो वायरस देख रहे हो, लेकिन वो मशीन पकड़ नहीं सकता, तो मशीन बताएगा not detectable. तो रिपोर्ट not detectable से फिर भी शरीर के अंदर कुछ वायरस तो है ही। तो इसका मतलब ये कभी नहीं होता कि आपको एचआईवी ठीक हो गया है या तो आपको एचआईवी मिट गया है, एचआईवी की बीमारी अभी भी है ही। तो अनट्रांसमिटेबल्स का मतलब होता है कि एचआईवी दूसरे इंसान में फैल नहीं सकता। तो जब भी आपका रिपोर्ट अनडिटेक्टेबल हो जाए, मतलब मशीन के अंदर दिखे नहीं वैसा हो जाए, तब आपसे किसी और को एचआईवी होने की संभावना नहीं रहती। ख़ास तौर पर यदि आपके हस्बैंड वाइफ में से किसी एक को एचआईवी है और एक को नहीं है, तो दूसरे इंसान के लिए अपने मन को शांत करने के लिए, दोनों के लिए डर निकालने के लिए काफ़ी अच्छी बात रहेगी और अपना सेक्सुअल लाइफ है वो एक बिना किसी डर से आराम से बिता पाएंगे। तो इसको एक प्रैक्टिकल एग्जांपल, इसको कैसे आया है पता कैसे चला कि ऐसा होता है, तो एक पार्टनर स्टडी है, मतलब एक अभ्यास हुआ था, उसमें आठ सौ अट्ठासी युगल्स थे, जिसमें एक पार्टनर पॉजिटिव था और दूसरा नेगेटिव था। और जो पॉजिटिव व्यक्ति था वो हमेशा नियमित रूप से दवाई ले रहा था और पॉजिटिव व्यक्ति का वायरल लोड दो सौ से कम था। और ये अभ्यास करीबन चार साल दौरान चार साल चला और इस चार साल के दौरान बिना कॉन्डम अपने पार्टनर के साथ अट्ठावन हज़ार बार सेक्स हुआ और अभ्यास के अंत में एक भी इंसान जो एचआईवी नेगेटिव था उसमें से एक भी इंसान को एचआईवी का संक्रमण नहीं हुआ, मतलब उसको एचआईवी की बीमारी इन्फेक्शन नहीं लगा। तो ये समझ लीजिए आप कि वायरल लोड को दो सौ से कम रखना स्वस्थ और लंबा जीवन के लिए अत्यंत आवश्यक है, आपके खुद के लिए भी, आपके सेक्सुअल पार्टनर्स के लिए भी और पूरे समाज के लिए भी।